हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब ठीक होंगे। फ्रेंड्स, आपके चेहरे पे बहुत ज़्यादा दाग धब्बे हैं, साथ में आपके चेहरे पे बहुत ज़्यादा ड्राइनेस है, झुर्रियों की प्रॉब्लम है, धूप की वजह से आपके चेहरे पे टेनिंग हो चुकी है, बिल्कुल भी ग्लो नहीं है आपके चेहरे पे। और अगर आप चाहते हैं आपके चेहरे पे ग्लो आ जाए, दाग धब्बों की, झाइयों की, झुर्रियों की प्रॉब्लम दूर हो जाए, तो आज की रेमेडी बहुत अच्छी है। इसे ट्राई ज़रूर करना। इसे लगाने से आपके चेहरे पे बहुत अच्छा फ़र्क आने वाला है। बहुत अच्छी रेमेडी है, इसे ट्राई करेंगे तभी अच्छा रिजल्ट मिलेगा। इसे लगाएंगे तो आपके चेहरे पे बहुत अच्छा ग्लो आएगा, साथ में आपकी स्किन सॉफ्ट हो जाएगी, दाग धब्बों की, झुर्रियों की, झाइयों की प्रॉब्लम भी दूर होने वाली है। तो इसे बनाना भी बहुत आसान है। चलिए फटाफट से देख लेते हैं इस रेमेडी को किस तरह से बनाना है, किस तरह से लगाना है। इस रेमेडी को बनाने के लिए सबसे पहले मैं यहाँ पे ले रही हूँ aloe vera gel. Aloe vera gel जो है हमारे चेहरे के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है। इससे हमारे चेहरे पे जितनी भी झाइयों की प्रॉब्लम है वो दूर हो जाती है, दाग धब्बों की प्रॉब्लम है तो वो भी दूर हो जाती है। तो यहाँ पे मैंने आधा चम्मच जो है एलोवेरा जेल लिया है। फ्रेंड्स, एलोवेरा जेल से हमारे चेहरे पे जो झुर्रियाँ होती है वो भी दूर हो जाती है, साथ में हमारे कलर को फेयर बनाता है। धूप की वजह से अगर हमारे चेहरे पे टेनिंग है तो उसे भी दूर करता है। तो आधा चम्मच मैंने यहाँ पे एलोवेरा जेल लिया है। आपको फ्रेश एलोवेरा जेल मिल जाता है तो आप वो भी ले सकते हैं, अगर आपके पास मार्केट वाला है तो आप वो भी ले सकते हैं। उसके बाद मैं यहाँ पे लेने वाली हूँ एक चम्मच शहद। फ्रेंड्स, शहद से हमारे चेहरे पे जितनी भी झुर्रियों की प्रॉब्लम है वो दूर हो जाती है, दाग धब्बों की प्रॉब्लम दूर होती है, हमारी स्किन को मॉइस्चराइज करता है। तो फ्रेंड्स, शहद से हमारी स्किन पे बहुत ज़्यादा ग्लो आता है, हमारी स्किन काफ़ी सॉफ्ट हो जाती है, झुर्रियों की प्रॉब्लम दूर हो जाती है, साथ में हमारे चेहरे पे जितनी भी झाइयों की प्रॉब्लम है वो भी दूर होती है। एक चम्मच यहाँ पे मैंने शहद का लिया है। तो फ्रेंड्स, लास्ट में मैं यहाँ पे लेने वाली हूँ ऑरेंज का रस। अगर आपके पास ऑरेंज नहीं है तो आप दो से तीन बूंद लेमन के रस की ले सकते हैं। अगर लेमन सूट नहीं करता है तो ऑरेंज का रस ले सकते हैं। अगर ये दोनों ही नहीं है तो आप टमाटर का रस भी ले सकते हैं। इनमें विटामिन सी होता है और ये हमारे कलर को फेयर बनाने में बहुत अच्छी हेल्प करता है। यहाँ पे मैंने एक चम्मच के करीब ऑरेंज का रस लिया है और लेमन का रस ले रहे हैं तो तीन से चार बूंद काफ़ी है। और एक चम्मच अगर आप टमाटर का रस लेते हैं तो वो भी एक चम्मच ही लेना है। सबको अच्छे से मिक्स करना है।
दो मिनट
अच्छे से मिक्स करना। आप देख सकते हैं बहुत अच्छा सीरम की तरह बन के तैयार हो चुका है। ये आपके चेहरे पे जितनी भी दाग धब्बों की, झाइयों की प्रॉब्लम है उसे दूर करने वाला है। आपके चेहरे पे बहुत अच्छा ग्लो लाने वाला है। अगर आपकी स्किन पे बहुत ज़्यादा jhayiyan हैं तो उन्हें भी दूर करेगा। धूप की वजह से अगर आपके चेहरे पे टेनिंग है तो वो भी दूर होने वाली है। फ्रेंड्स, अगर आप इसे रोज़ लगाते हैं अपने चेहरे पे तो इससे आपके चेहरे पे काफ़ी हद तक फ़र्क आने वाला है। तो मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया। आप देख सकते हैं इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद बिल्कुल सीरम की तरह बना है। इसे लगाना भी बहुत आसान है। इसे लगाने से आपके चेहरे पे बहुत अच्छा फ़र्क आएगा।
तो इसे चलिए लगा लेते हैं। इसे आप रोज़ लगाइएगा, अगर आप भी अपने चेहरे पे फ़र्क देखना चाहते हैं तो रोज़ लगाइएगा। तो चलिए इसे लगाते हैं। उससे पहले फ्रेंड्स, आज का वीडियो अगर थोड़ा सा भी पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना। चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, बेल आइकन पे भी प्रेस कीजिएगा ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूँ उसे आप सबसे पहले देख पाएँ। तो चलिए इसे लगा लेते हैं।
तो फ्रेंड्स, आपको क्या करना है, थोड़ा सा हाथ पे लेना है, उसके बाद हल्के हल्के हाथों से ऊपर की तरफ मसाज करनी है। अच्छे से पहले फेस को धो लें, उसके बाद इसे लगाना है और अच्छे से मसाज करनी है। तीन से चार मिनट अच्छे से मसाज कर लें। जहाँ जहाँ आपके चेहरे पे jhayiyan हैं, झुर्रियों की प्रॉब्लम है, दाग धब्बों की प्रॉब्लम है, आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई रहती है, बिल्कुल भी ग्लो नहीं है, तो वो सारी प्रॉब्लम दूर हो जाएगी। अच्छे से मसाज करके आपको इसे कम से कम दो से तीन घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ देना है। आपको इसे लगा के रखना है दो से तीन घंटे के लिए। उसके बाद अपने फेस को वॉश कर लेना है। काफ़ी अच्छा रिजल्ट आएगा, आपकी स्किन काफ़ी अच्छी हो जाएगी, दाग धब्बों की, झाइयों की प्रॉब्लम तो दूर होगी, साथ में आपकी स्किन बहुत ज़्यादा अच्छी होने वाली है। तो आप इस रेमेडी को ट्राई करें। आज का वीडियो अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना। चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।